नमस्कार दोस्तों, मैं इनकी स्वागत करता हूं आप सभी का Times of Light YouTube channel पर। दोस्तों, bharat dynamic limited की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें अप्लाई करने के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन फ्रेंड्स, अगर आपने बी बी टेक या फिर ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन किया है तो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर बिल्कुल नए विजिट किए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब दोस्तों बात करते हैं इस वैकेंसी के बारे में डिटेल में। तो इसमें टोटल वैकेंसी जो है 42 वैकेंसी निकाली गई है। ये वैकेंसी जो है management trainee और जो है वेलफेयर ऑफिसर और जे एम पब्लिक रिलेशन की पोस्ट पर निकाली गई है, जिसमें जो management trainee में जो पोस्ट रहने वाली है electronics, mechanical, electrical, civil, business development, optics, finance, computer science और केमिकल की पोस्ट निकाली गई है, जिसमें टोटल वैकेंसी जो है 42 वैकेंसी रहेगी और अप्लाई जो आपको ऑनलाइन मीडियम में फॉर्म भरना होगा। मेल फीमेल All India के फॉर्म भर सकते हैं। इसमें आपका सिलेक्शन जो है रिटन टेस्ट रहने वाला है, जिसमें आपका रिटन टेस्ट जो है कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन होने वाला है। उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। इसमें अप्लाई करने की एज लिमिट जो है अधिकतम जो है 32 ईयर तक के अप्लाई कर सकते हैं। इसमें वैसे फ्रेंड्स आपको अपर एज में छूट भी दी जाएगी। अप्लाई करने की फीस जो है जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए जो है पाँच सौ रुपये लगेंगे और बाकी सभी के लिए जो है S C S T ex serviceman और जो पीडब्ल्यू के लिए जो है फीस नहीं मांगी गई है। फीस जो आपको ऑनलाइन मीडियम में पे करना होगा। इसमें सैलरी जो है management trainee की पोस्ट के लिए जो है चालीस हज़ार से लेके एक लाख चालीस हज़ार सैलरी रहेगी। और जो है सी टी सी की बात करें तो सी टी सी जो है मिनिमम जो है बारह लाख इक्कीस हज़ार रहने वाला है। इसमें जो वेलफेयर ऑफिसर और एम जी पब्लिक रिलेशन की पोस्ट के लिए जो है तीस हज़ार से लेके एक लाख बीस हज़ार तक सैलरी रहेगी और इसमें सी टी सी जो है नौ लाख तेईस हज़ार तक सैलरी रहने वाली है। अप्लाई करने के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन फ्रेंड्स, इसमें अगर आपने B B tech graduate post graduation किया तो अप्लाई कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स आपको बताने वाला हूँ कि इसमें बी बी टेक और अदर एजुकेशन क्या मांगा गया है। इसमें फ्रेंड ये जो बताने वाला हूँ बी बी टेक जो है ये मेन स्ट्रीम बताएगी और आगे आपको डिटेल में बताया कि मैकेनिकल में कौन सी ब्रांच रहने वाली है और इलेक्ट्रिकल में कौन सी मेन ब्रांच रहने वाली है। वैसे फ्रेंड्स आपको आगे डिटेल में बताने वाला हूँ कि इसमें इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल में और कौन कौन से ब्रांच के अप्लाई कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आप जो management trainee electrical mechanical electronics की पोस्ट पर अप्लाई करते हैं तो आपके पास बी बी टेक है mechanical electrical electronics computer science, या फिर आपने बी बी टेक किया है cyber security computer science information technology, या फिर आपने बी बी टेक केमिस्ट्री से किया है, या फिर एम एस सी किया है केमिस्ट्री से अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपने मैकेनिकल इंजीनियरिंग किया है तो अप्लाई कर सकते हैं। अब फ्रेंड बात करें management trainee बिजनेस डेवलपमेंट की पोस्ट के लिए जो अगर आपने बी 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 टेक किया है mechanical electronics electrical electric electronics and communication electronics instrumentation industrial electronics production, या फिर फ्रेंड्स आपने जो है टू ईयर का फर्स्ट क्लास जो है एम बी ए किया है और उसमें स्पेशलाइजेशन किया है मार्केटिंग सेलिंग एंड मार्केटिंग से, तो भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अगर आपने जो फ्रेंड्स पोस्ट ग्रेजुएशन किया है डिप्लोमा, जिसमें अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री भी किया है, स्पेशलाइजेशन किया है जिसमें मार्केटिंग या फिर सेलिंग से रिलेटेड, तो भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो ऑप्टिक्स की पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए अगर आपने जो है एमएससी किया है फिजिक्स अप्लाइड फिजिक्स और स्पेशलाइजेशन है ऑप्टिक्स अप्लाइड ऑप्टिक्स या फिर फाइबर ऑप्टिक्स से लेजर से, तो भी अप्लाई कर सकते हैं। या फिर आपने एम टेक किया इंजीनियरिंग में फिजिक्स विद स्पेशलाइजेशन किया है तो अप्लाई कर सकते हैं। अब फ्रेंड बात करें फाइनेंस की पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन, अगर आप जिनने जो है फाइनल एग्जाम पास आउट किया है आई सी ए आई या फिर आपने फाइनल एग्जाम पास आउट किया है आई सी डब्ल्यू ए आई तो अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपने फर्स्ट क्लास से जो है एम बी ए किया है या फिर पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा किया है, जिसमें डिप्लोमा जो फ्रेंड्स अगर आपने जो है फाइनेंस में किया है टू ईयर ड्यूरेशन का तो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो वेलफेयर ऑफिसर की पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए अगर आपने जो है डिग्री हैगी आर्ट्स, कॉमर्स या फिर साइंस से रिलेटेड या फिर लॉ की डिग्री है तो अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपने पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा किया या डिग्री किया है जिसमें जो इन सभी में से किया है तो अप्लाई कर सकते हैं। अब फिर मैं बात करें लास्ट जिसमें अप्लाई करने के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है जे एम पब्लिक रिलेशन के लिए अप्लाई करने के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है फर्स्ट क्लास से एम बी ए मांगा या, या फिर आपने जो post graduation diploma post graduate degree है पब्लिक रिलेशन से या फिर कम्युनिकेशन से या फिर मास कम्युनिकेशन से या फिर फ्रेंड्स आपने जो है जर्नलिज्म टू ईयर किया है तो अप्लाई कर सकते हैं। अब फ्रेंड आपको बताने वाला हूँ जिसमें मेन स्ट्रीम के बारे में, तो इसमें फ्रेंड अगर आप जो है इलेक्ट्रॉनिक्स से किए हैं बी बी टेक, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स जो अप्लाई कर सकते हैं, electronics engineering, electronic and telecommunication, electronic instrumentation engineering, electronics design and technology engineering, applied electronics engineering, electronics and telecommunication engineering, electronics and control engineering से किया तो अप्लाई कर सकते हैं। या फिर फ्रेंड्स अब बात करें मैकेनिकल की, तो मैकेनिकल में जो है mechanical engineering, industrial and production engineering, mechanical production and tool engineering, production engineering, production technology manufacturing engineering, production and industrial engineering, manufacturing technology, या फिर फ्रेंड्स आपने जो एरोस्पेस इंजीनियरिंग या फिर एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग किया तो भी अप्लाई कर सकते हैं। अब फ्रेंड बात करते हैं इलेक्ट्रिकल और अदर ब्रांच की, तो उसमें अगर आपने बी बी टेक जो इलेक्ट्रिकल में किया है, जिसमें जो ब्रांच जो है electrical engineering, electrical and electronics engineering, electrical instrumentation and control engineering से किया अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपने जो है कंप्यूटर साइंस से किया है जिसमें केवल कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग किया तो अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपने मैकेनिकल में किया है जिसमें mechanical engineering, mechanical and electro chemical engineering, chemical technology किया तो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो फाइनेंस की जो है अप्लाई करने के लिए अगर आपने जो है सी ए किया है या फिर सी आई सी डब्ल्यू ए आई किया है या फिर एम बी ए किया फाइनेंस से, या फिर आपने जो है पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा किया है टू ईयर फाइनेंस का तो भी अप्लाई कर सकते हैं। इस फॉर्म को अप्लाई करना जो फ्रेंड्स 21 अगस्त स्टार्ट हो चुकी है और अप्लाई करने की आखिरी डेट जो है 20 सितंबर तक रहने वाली है। इसमें आपका एग्जाम जो ऑनलाइन रहने वाला है वो दिसंबर या फिर जनवरी में आपका एग्जाम होगा। इसमें अप्लाई जो आपको फ्रेंड्स आपको अप्लाई करना है तो आप जो ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से कर सकते हैं। इसमें ऑफिशियल वेबसाइट जो है B D L India dot in पर अप्लाई कर सकते हैं। वैसे फ्रेंड्स, आप ऑफिशियल notification पढ़ना चाहते हैं अभी तो मैंने जो आपको लिंक दे रखा है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में क्लिक करके आप चाहे तो ऑफिशियल notification को डाउनलोड करके डिटेल में पढ़ सकते हैं कि अप्लाई करने का क्या क्या डॉक्यूमेंट मांगेंगे और कैसे अप्लाई करना होगा। वैसे फ्रेंड्स, ऑफिशियल notification में जो है पूरा कंप्लीट प्रोसेस दिया गया कि कैसे अप्लाई करना होगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, पूरा कंप्लीट प्रोसेस दिया गया। आप चाहे तो ऑफिशियल notification को पढ़ सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको जॉब की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और चैनल को जरूर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वैकेंसी में। Thank you.